चलिए फ्रेंड आज जो अपना टॉपिक है पॉंप करेक्टरिस्टिक कर्व को स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंड इस वीडियो में वोग सेंटिफ्यूगल पॉंप क्या होता है इसके वाकिंग प्रिंसपल के लिए मैं अल्रेड वीडियो अप्लोड किया हूं अगर अभी तक वीडियो नहीं देखे होंगे तो डिस्क्रिप्शन वाक्स में उस वीडियो को लिंक बीजाएगा उस वीडियो को पहले देख लेए फ्रेंड उसके बाद इसको देखेगा आपको अच्छे से समझ में आने वाला है तो देखे फ्रेंड पॉंप करेक्टरिस्टिक कब में जो यह हमारा कर्व वर्ड है कर्व का मतलब क्या होता है ग्राफिकल रिप्रिजेंटेशन तो किसीज का ग्राफिकल रिप्रिजेंटेशन उसको हम लोग समझ लेते हैं तो देखे फ्रेंड जभी भी हम लोग को सेंटिफ्यूगल पंप को पर्चेज करना है तो हम लोग क्य जादा उस पर multiple test करके देखते हैं कि हमारा pump का speed को variation करके देखते हैं कि उस condition में हमारा power कितना लगेगा, flow rate कितना मिल रहा है, या हमारा pressure head कितना develop हो रहा है, या pump हमारा कितना efficiency दे रहा है, मतलब multiple test करके एक graph को तयार करते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं, pump का characteristic curve, तो friends यह जो curve होता है, वो mainly तीन type से हम लोग test करते हैं, जो manufacturer होते हैं, इसका जो curve को draw करते हैं, plot करते हैं, वो तीन type से plot करते हैं, तो friends जो हमारा सबसे पहला जो होता है, उसको हम लोग बोलते हैं, main characteristics curve, second को क्या बोलते हैं operating characteristic curve और जो third होता है उसको हम लोग बोलते हैं constant efficiency curve तो friends एके करके हम लोग तीनों को समझ लेते हैं सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि main characteristic curve में manufacturer है वो क्या चीज़ को plot करते हैं और क्या चीज़ देखते हैं तो friends main characteristic curve में जो manufacturer होते हैं वो क्या करते हैं speed को variation करके देखते हैं कि हमारा pump जो है वो कितना power ले रहा है या कितना हमारा flow rate दे रहा है या कितना हमारा pressure develop हो रहा है यानि friends जैसे हम लोग pump को चालू करेंगे तो क्या होगा हमारा उससे क्या होगा pump से water क्या होगा discharge होगा और discharge होता है तो उसके अंदर कुछ न कुछ क्या करेंगे जो मैनुफेक्टरर होते हैं जब हमनों starting condition में main characteristic में क्या करेंगे वह पहले speed को महालीजे friends zero speed में देखेंगे फिर चालू जब motor करेंगे उसके बाद देखेंगे 500 speed 600 speed 800 1500 ऐसे करके 3000 speed पर ले जाएंगे और देखेंगे फ्रेंट कि मानें आटल स्वीड है तो उस केंटिशन में जो इस वीडियो में हम दोग बात करने वाले हैं detail से किसके बारे में operatingAM करेक्टरिस्टी कब में क्या होता है जो manufacturer को तैयार करते हैं कैसे टियार करेंगे जो speed होता है Pump का speed होता है उसको क्या करते हैं constant कर देते हैं speed को क्या करेंगे constant करेंगे यानि जैसे मालीजे 3000 स्पीड है तो 3000 स्पीड में ही हमारा pump continue चलता रहेगा उसके बाद हम लोग देखेंगे क्या flow rate को variation करके flow rate को कम ज्यादा करके हम लोग देखेंगे कि हमारा flow rate पे हमारा क्या power consumer हो रहा है या हमारा कितना pressure develop हो रहा है या हमारा क्या pump का efficiency मिल रहा है जैसे हम लोग pump को चालू करेंगे तो pump का speed है वो पूरा full speed में चला जाता है अगर मालीजे इसका speed कितना 3000 speed है तो इसका speed जो है वो पूरा 3000 speed चला जाएगा यानि initially जो टॉर्क है बहुत ही ज्यादा required torque है initially बहुत ही ज्यादा high रहता है तो high torque की वज़ा से जो motor है उस पे बहुत ही high power का जरूरत पड़ेगा यानि जब हम लोग pump को चालू करेंगे full speed जाने के लिए उस समय हमको motor पे बहुत ही ज्यादा load लगता है लेकिन जैसे हमारा speed जो है full speed में आ जाता है तो उस समय जो motor पे जो load है वो फिर से normal आ जाता है यानि जितना normal load लेता है उतना पे आ जाता है यानि चालू करने के लिए initially torque ज्यादा produce करने के लिए ज्यादा power का जरूरत पड़ता है उस condition में जब हम लोग का pump चालू करते हैं तो हमारा discharge वाल क्या होता है बंद रहता है अगर discharge बार बंद नहीं रखेंगे तो यहाँ पे already हमारा speed 0 से 3000 गया उसके लिए ज्यादा torque लगा और साथी साथ अगर हम लोग पानी खिचेंगे तो बहुत ही large amount में यहाँ पे torque का जरूरत पड़ेगा उतना पानी को deliver करने के लिए तो अचानक suddenly जो motor पे बहुत ही large amount में power का जरूरत पड़ेगा जिसके वज़ा से motor जो है वो trip कर जाएगा क्योंकि motor का एक design होता है कि इससे ज्यादा वो power ले नहीं सकता इसलिए क्या होगा हमारा जो motor है वो trip कर जाएगा तो motor को safety purpose से लिए हमई gn 없어 क्या करते है delivery valve को कभी भी बंद करके चालू करते हैं हमारा pump चाली वो गया और यहांपे dizär valve क्या है stop कंडिशन में है तो उस कंडिशन में ठाली है लेकिन यहांपे flow क्या होगा अभी भीहमारा zero दिखाएगा क्योंकि यहमारा discharge valve क्या है बंद है तो discharge जब valve खोलेंगे तभी हमारा flow rate क्या है स्वो करेगा तो friends अभी हम लोग देखेंगे जो हमारा flow rate होगा यानि discharge valve जैसे-जैसे खोलेंगे तो flow rate का relation जो है जैसे-जैसे हम लोग flow rate बढ़ाएंगे तो pump जो है जो relationship होता है वह किसमें होता है operating characteristic करव के अंदर तो फ्रेंट सली हम लोग एक एक करके तीनों करव को हम लोग डौ करके समझ लेते हैं पहले हम लोग देख लेते हैं flow rate versus pressure head यानी q versus h तो यहाँ पे मैं direct लिख देता हूं q versus h तो इसमें क्या होगा friends इसके लिए हम लोग simple एक डौ करेंगे vertical axis और एक होगा हमारा horizontal axis तो vertical axis पे हमारा h denote कर देते हैं यानी pressure head और यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं flow rate flow rate यानी q तो friends जैसे हम लोग pump को चालू करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा flow अआज기로 क्योंकिए टिशयारग बाल बंद़ है तो जैसे हमारा flow 0 होगा तो यहाँ पे जोसी होगा answered maximum होगा flow 0 यानी maximum pressure यानी q अगर ziro थैस्ट जो pressure होगा वह क्या होगा maximum रहेका तो मान लिज देए friends यहाँ पे हमको मिल रहे है पूरा maximum परेम Cristo चालू है लेकिन फ्लो अमरा क्या है cottage उस कंडीशन में हमारा जो प्रैसर होगा वह क्या होगा मैक्सिम्म होगा और इस पॉंइंट को क्या बोलते हैं सट अफ फरेट इसको अमस्चार होता है गया सट आफ अ सेर्फ डियू सरफ बोलते के फ्रांट लेकिन जैसे-जैसे हम लोग flow को बढ़ाएंगे जैसे जैसे हमारा flow बढ़ेगा यानि जैसे जैसे हम लोग 24 वाल्ब को खोलेंगे तो pressure क्या होता है, reduce होता है इसको हम लोग एक example से समझ लेते हैं जैसे कि माली जी एक pipe है उसमें पानी flow कर रहा है और जैसे पानी flow करेगा उस pipe को क्या करेंगे, हम लोग bend करेंगे तो जैसे bend करेंगे, तो उस condition में हमारा flow क्या होगा, zero हो गया तो वहाँ पर क्या होगा, pressure बहुत ही ज्यादा high amount में रहेगा, बहुत maximum pressure वहाँ पर develop होगा, लेकिन जैसे जैसे हम लोग pipe को क्या करेंगे, फ्रेंट्स open करेंगे, हलका सा open किये, तो क्या होगा पानी जो है, pressure में जाएगा, साथ ही साथ, उसके साथ कुछ flow रहेगा, लेकिन जैसे हम लोग पूरा open कर देंगे, तो पानी जो है, flow से जाएगा, लेकिन उसका pressure होगा, वो क्या होगा, reduce हो जाएगा यानि जैसे जैसे हमारा flow बढ़ेगा अगर मालीजे friends यहाँ पे 10 MQ है तो यहाँ पे pressure मालीजे friends हमको यहाँ इतना मिलेगा ठीक है और जैसे मालीजे friends हमको यहाँ पे 25 MQ आ गया तो 25 MQ पे हमारा कुछ यहाँ पे इसका जो pressure है friends यहाँ पे 80 था और यहाँ पे 70 है तो 70 head तो फ्रेंट्स ऐसे यानि जैसे जैसे हमारा फ्लोरेट बढ़ेगा वैसे वैसे हमारा क्या होगा फ्रेंट्स प्रेसर भी जो है वो रिडियूस होगा इसलिए हमारा जो ट्रेंड होता है इस टाइप का होता है चीक है तो फ्लोर जैसे जैसे बढ़ेगा हमारा प्रेसर क्या हो of pump, इसके बारे में हम लोग देखेंगे, तो friends इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक हमारा वोगा vertical axis और यहां पे होता है हमारा एक horizontal axis, तो vertical axis पे हमारा क्या हो जागा, यहां पे मैं लिग दे रहाओ, pump का efficiency और इधर हमारा क्या हो क्यों तो अभी इसका रिलेजसिप देखते हैं तो क्या होगा कि फ्रेंट्स जैसे जैसे हम लोग फ्रो बढ़ाएंगे जैसे जैसे हम लोग क्या चाहिए यह जोगा लेकिन उसके बाद हम लोग पर flow लेंगे तो क्या होगा efficiency वहां से क्या होगा decrease होने लगेगा यानि friends कि एक ऐसा condition है जब हम flow बढ़ाएंगे तो हमारा efficiency बढ़ेगा और एक ऐसा point आएगा जहां पर हमारा maximum efficiency देगा और उसके बाद जो है हमारा efficiency क्या होता है reduce होने लगता है इसको हम लोग एक example से समझ लेते हैं तो friends मालीजिए हमने एक car का example ले लिया तो car का जो speedometer है friends उसमें आप लोग देखें होंगे कि एक तरफ हमारा speedometer में green signal होता है एक red signal होता है यानि green signal वो signal से करता है कि वो हमारा economical signal है यानि friends उस range में अगर हम लोग car को drive करेंगे तो हमारा जो efficiency है वो best देगा लेकिन जैसे हमारा red signal में speed चला जाएगा तो उस condition में जो efficiency होगा उस car का वो होगा reduce होगा यानि friends वही चीज है कि जैसे जैसे हम लोग pump का flow बढ़ाएंगे एक ऐसा condition आएगा जहां पर हमारा maximum efficiency रहेगा लेकिन उसके बाद जो है हमारा efficiency अगर और flow बढ़ाएंगे तो efficiency क्या होगा reduce होने लगेगा तो यह होगे हमारा friends q versus pump का efficiency अभी हम लोग समझ लेते हैं flow rate यानि q versus power यानि p यानि यहाँ पर मैं लिख देता हूँ q versus power तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर एक vertical axis ले लेते हैं और एक हमारा horizontal axis होता है तो इधर क्या जाएगा हमारा power हो जाएगा और इधर क्या हो जाएगा हमारा flow rate हो जाएगा यानि q और इधर क्या हो जाएगा हमारा power तो friends जब हम लोग pump को चालू करते थे तो क्या होगा हमारा कुछ ना कुछ load लेते था यानि pump चालू करने के वैसे वैसे उसका power क्या होगा increase होगा यानि load बढ़ेगा जब हम लोग pump का flow rate बढ़ाएंगे तो क्या होगा उसका amps बढ़ेगा ना तो flow rate जैसे जैसे हम लोग बढ़ाएंगे तो इसका जो power है वो क्या भी increase करेगा तो increase करके मालीजिये इसका graph कुछ इस टाइब का बनता है, यानि जैसे मालगे अभी हमारा यहां पर कैथा, जीरो फ्लो था, यहां पर मालगे यहां लिजी हमारा 10MQ आ गया, ठीक है, तो 10MQ पर अगर हम लोग देखेंगे, तो लोड हमारा कुछ इतना लगेगा, अगर friends मालीजे हमारा यहाँ पर 20 MQ है तो इसका लोड दखेंगे तो हमारा इतना लगेगा अगर मालीजे 50 MQ है तो friends उसका लोड कुछ हमारा इतना यहाँ पर 50 तो यहाँ पर लोड यहाँ पर लोड करते हैं यानि इस ग्राफ को क्या करेंगे तो हम लोड उसमें देखेंगे फ्रेंट की फ्लोर रेट वर्स पावर का क्या रिलेशनसीफ है और फ्लोर रेट वर्स एफिसेंसी और पॉंक को तीनों में हम लोड एक ही में मर्ज करेंगे और उसके बाद friends हम एक वर्टिकल लाइन यहाँ पर ड्रॉ कर लेते हैं और एक हमारा हो जाता है होरीजेंटल लाइन ठीक है तो friends यहाँ पर हम लोग किसका रिलेशन देखेंगे तो पहले हम लोग देखेंगे head किसमें रहेगा friends मालीजे मीटर में रहेगा उसके बाद हमारा क्या रहेगा head के हम लोग pump का efficiency यानि pump efficiency और third क्या देखना है हमको power यानि कि flow rate versus power का relationship यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा flow rate या किसमें है Q में है ठीक है front तो अभी हम लोग देखते हैं सबसे पहले flow rate versus head तो देखेंगे friends flow rate versus head में क्या है हमारा सबसे पहले जब हमारा pump चालू करेंगे और हमारा इसगार बंद रहेगा तो इस पॉंट पे जो प्रेसर रहेगा वो maximum प्रेसर रहेगा तो medicines नाल इस पॉइंट पे मालीजी हमकल इसको इम。 इस पहले हम लोग इसको nemिं कर देटें तो माली आप क्या है 0 है इस point पर मां लिजे हमारा 20 दे रहा है ठीक है 20 meters है यहां पर हमारा 40 meters है यह मां लिजे हमारा 60 meters यह हमारा 80 meter और मां लिजे यह क्या है 100 meter ठीक है friends अगर efficiency के टर्म में देखेंगे तो 20%, 40%, 60%, 80% and 100% हो जाएगा Friends इधर भी मैं write down कर देता हूं मां लिजे यहाँ पर 20 MQ कहयa है 20 MQ किव स्वेश्च चिंदैंगे रिता हूं जीस पर इनोट तो महां लिए यहाँ माँ हमारा पावर्det है मैं यहाँ पर पर हमारा पंप जो है innć रहा है ठीक है यहां पर मान लीजी हमारा 200 EMS ले रहा है और यहां पर जो है हमारा power जह है वो 300 EMS ले रहा है यानि maximum power उसका कितना है 300 अजों कर लेते हैं इतना है ठीक है तो अभी ग्राफ को plot करेंगे कैसे हम रोग प्लॉड करते हैं इतना है तो सबसे पहले maximum pressure develop होगा यानि इस पॉइंट पे हमारा जो प्रेशर होगा maximum pressure होगा इस पॉइंट के हम लोग क्या बोलते हैं friends बोलते हैं हम लोग set of head या set of pressure ठीक है लेकिन जैसे ही हम लोग ये discharge valve को खोलेंगे तो flow क्या होगा increase होगा इधर हमारा flow क्या increase हो रहा है तो friends उस condition में जो हमारा pump का जो head है जो pressure head है वो क्या होता है decreasing order में आता है जैसे कि हम लोग ये वाला graph देखें तो ठीक है यह क्या होगा हमारा decreasing order में आ रहा है मा लिजे हमारा कुछ इस टाइप का रहा है और friends यहाँ पे इस point पे जहाँ पे हमारा flow जो है वो maximum हो जाए pump का flow जो maximum देदे और pressure जो है वो अदम minimum आ जाए इस point को हम लोग बोलते है है free delivery point यह क्या होता है free shutdown set of head होता है और यह क्या होता है free delivery point ठीक है तो यह हो गया हमारा relationship पहला हो गया q versus h ठीक है friends अभी हम लोग देख लेते है flow rate versus pump तो क्या है friends कि जैसे हम लोग pump का यह डिशा बाल खोलते हैं तो एक desired flow तक मालीजे हमारा 20 मालीजे 25 MQ पर यह जो pump है वह क्या है पूरा full efficient है पूरा efficiency full efficiency दे रहा ठीक है लेकिन जैसे 25 MQ से हम लोग ज्यादा pump का flow बढ़ा रहे हैं तो क्या होगा उसका efficiency मालीजे friends decrease होदने लग रहा है तो उस condition में जो efficiency होता है वह best efficiency होता है लेकिन जब हम लोग rate signal में गाड़ी को चलाते हैं तो उस समय हमारा efficiency होता है decrease होने लगता है तो friends similarly इस condition में जो हमारा pump है मालीजे 25 MQ पर वह क्या होगा maximum efficiency दे रहा है ठीक है इस point को थोड़ा यहां पर जो point होगा यह point इसको हम लोग बोलते हैं मैक्सिमम एफिसेंसी एम एक्स लिख दरहा हूँ maximum efficiency ठीक है friends और friends जब हम लोग maximum efficiency से एक line डोग करेंगे और आते हैं friends किसे pressure head पे तो इस point को क्या बोलते हैं हम लोग B E P यानि best efficiency point इस point को क्या बोलेंगे friends best efficiency point यानि क्या होगा friends कि हमारा अगर 25 MQ flow rate हो और pressure के term में देखेंगे friends तो यहां पर मालीजे हमारा pressure कितना है 58 के करीम है न तो 58 meter अगर pressure हो और friends इस condition में हमारा जो efficiency होगा यानि जो भी design किया गया है जो impeller इसमें जो लगाया है जिस size का इस size में जो impeller का जो size लगाया है इस condition में pump जो है वह हमारा best efficient है यानि इस condition में जो pump है अपना full efficiency दे रहा है friends ठीक है अब हम लोग देख लेते हैं flow rate versus power तो देखे friends flow rate versus power यानि जैसे हम लोग pump को चालू करते हैं तो कुछ न कुछ amps लेता है तो माल लिजे friends यहाँ पर मैं draw कर दे रहूं यहाँ पर हमारा कुछ amps ले रहा है जैसे इसको calculate करेंगे तो माल लिजे 100 amps ले रहा है तो amps क्या होगा इधर increase हो रहा है तो friends हमारा जैसे जैसे इधर flow rate बढ़ेगा हमारा amps increase कर रहा है तो देखे friends यहाँ पर हमारा क्या है अगर इस पॉइंट पर देखेंगे तो हमारा कितना amps ले रहा है 150 तो best अगर इस पॉइंट बोलेंगे best efficient point तो हमारा इसके लिए क्या हो ज जाएगा और इस पॉइंट से इस पॉइंट को क्या बोलेंगे यानि 25 एमक्यू और इतना मिटर हेड को क्या बोलेंगे हम लोग बेस्ट efficient point तो friends इस graph का हम लोग का यूज क्या होता है जैसे friends की माल लिए हमको यह हमारे पास graph अभलेबल है manufacturer द्वारा हमारे पास graph अभलेबल आना चाहिए ठीक है लेकिन उस condition में जब हम लोग efficiency pump का calculate करेंगे तो हमारा efficiency कम आ रहा है तो friends इस गर्व से हम लोग क्या करेंगे pump का performance और behavior को प्रेडिक्ट करने के लिए हम लोग यूज करते हैं अगर हमारे पास यह curve रहेगा तो हम लोग प्रेडिक्ट कर लेंगे कि हमारा pump अभी कितना efficient है कितना performance दे रहा है तो इस curve का बहुत ही ज़्यादा importance है इसलिए manufacturer क्या करते है multiple test करके इस graph को plot करते हैं जिससे जो customer होते हैं उनको असानी से इसका efficiency को calculate कर पाते हैं तो friends जैसे हमारा 20 meter है तो इस पे यहाँ से हम लोग क्या जाएंगे top में जाएंगे friends और इस graph की मदद से हम लोग pump का efficiency calculate कर सकते हैं कितना power लेगा उसको calculate कर सकते हैं और कितना head generate होगा उसको calculate कर सकते हैं तो friends यह हुआ हमारा all about pump characteristic कब के बारे में उमीद करता हूँ यह वीडियो आप लोग अच्छे से समाझ में आ गया होगा अगर मेरा वीडियो आप लोग अच्छा तो मच